जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत है। तो आज हम कवर करेंगे 27 एंड 28 फैब के CURRENT AFFAIRS। यहाँ पे अपन जानेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, और जैसे कि आपको पता है 28 Feb last day of Feb है, तो अपन ने काफ़ी अच्छे से फैब को कंप्लीट किया। काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आई, मॉम को हेड इंजरी हो गई, उसके बाद मुझे टाइफाइड हो गया और स्टिल आई एम रिकवरिंग। तो मैंने काफ़ी अच्छे से आपको फैब कंप्लीट करवाने की कोशिश करी है। तो अगर अभी तक आपने पूरे वीडियोस नहीं दे, देखे हैं तो आप पूरे वीडियोस फैब के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं। सो क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और फैब का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डे। सो ये है national science day. National science day कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये सेलिब्रेट किया जाता है 26 फैब को। काफ़ी बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन। और अगर मैं आपसे बात करूँ, इसकी थीम पहले ही अनाउंस हो गई थी, इसकी थीम है global science for global wellness. ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और अगर मैं बात करूँ कि जो सी वी रमन जी थे उनको नोबेल प्राइज़ कब मिला था फिजिक्स में, तो उन्हें फिजिक्स में नोबेल प्राइज़ मिला था 1930 में। ठीक है, अब बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होती है कि इन्हें रमन इफेक्ट के लिए नोबेल प्राइज़ मिला था। नहीं, इनको नोबेल प्राइज़ मिला था for his work scattering of light. ठीक है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट के लिए ये नोबेल प्राइज़ मिला था, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एट्थ रायसीना डायलॉग कहाँ पे होता है आपको ये सबको पता होना चाहिए। पहले तो ये होता है न्यू दिल्ली में, और रायसीना डायलॉग होता काहे के लिए, ठीक है, ये कॉन्फ्रेंस है, ये होती है on geopolitics and geo commerce पे। ठीक है, तो ये चीज़ आपको पता लग गई। अब इसके चीफ गेस्ट आपसे डेफिनेटली पूछे जा सकते हैं, तो इसके चीफ गेस्ट कौन होने वाले हैं? इसके चीफ गेस्ट होंगी पीएम जियोर्जिया मेलोनी, और ये बनी थी अक्टूबर में फर्स्ट पीएम ऑफ इटली। ठीक है, फर्स्ट पीएम ऑफ इटली बनी थी जियोर्जिया मेलोनी, ये होने वाली है chief guest of eighth Raisina dialogue. ठीक है, अब आपसे ये पूछा जाएगा कि रायसीना डायलॉग कब से स्टार्ट हुआ था, तो ये हुआ था 2016 से। ठीक है, और हर साल न्यू दिल्ली में ही होता है और हर साल नए नए चीफ गेस्ट होते हैं, तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं। और ये ऑर्गेनाइज किसके थ्रू किया जाता है, तो it is organise by the Observer Research Foundation O R F। ठीक है, in the partnership with the Ministry of External Affairs. ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। और अगर मैं आपसे बात करूं, ये सारे नाम जो थे ये चीफ गेस्ट ही थे अपने, तो आपको पता है रिपब्लिक डे के जो चीफ गेस्ट थे वो कौन थे, वो थे अब्दुल फतेह अल सीसी, और ये कहाँ के हैं, ये हैं इजिप्ट के। ठीक है, ये हैं इजिप्ट के। जियोर्जिया मेलोनी कहाँ की हो गई, जियोर्जिया मेलोनी होगी रायसीना डायलॉग की। ठीक है, Raisina dialogue, eighth Raisina dialogue की। फिर जैसे आपको पता है लूला डी सिल्वा जो ब्राज़ील के प्रेसिडेंट बने थे अभी रिसेंटली, और इनने हेल्थ इमरजेंसी यहाँ पे डिक्लेयर की थी। ये कोई चीफ गेस्ट नहीं है, बस ये अभी न्यूज़ में थे।
और यहाँ पे है कौन से? मोहम्मद इरफान अली खान। मोहम्मद इरफान अली खान जैसा आपको पता है सबको कि प्रवासी भारतीय दिवस में ये चीफ गेस्ट थे। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट कौन से स्टेट में अनवील्ड हुआ है नॉर्थ ईस्ट के? तो ये नॉर्थ ईस्ट का फर्स्ट बायोगैस कंप्रेस्ड प्लांट है। तो ये कौन से स्टेट में हुआ है? ये हुआ है असम में। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये नॉर्थ ईस्ट का फर्स्ट कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट है। कौन सी डिस्ट्रिक्ट में हुआ है? तो कमरूप, कमरूप एक डिस्ट्रिक्ट है, आप ये चीज़ भी ध्यान रख सकते हैं। बाकी इंपॉर्टेंट ये है कि आसाम में हुआ है। और अगर मैं आपसे बात करूं, अगर आपसे पूछ लिया जाए वर्ल्ड का फर्स्ट बायोगैस प्लांट, ठीक है, मुझे नहीं पता ये कंप्रेस्ड था कि नॉर्मल था, बट ये फर्स्ट बायोगैस प्लांट कहाँ पे आया था? तो ये आया था मुंबई में, ठीक है। वर्ल्ड का फर्स्ट, इंडिया की तो बात ही नहीं कर रहा हूँ मैं, वर्ल्ड का फर्स्ट आया था मुंबई में इन 1853 में, ठीक है, इन 1853 में। तो ये चीज़ भी आप याद रख सकते हैं। और अभी रिसेंटली नॉर्थ इंडिया का फर्स्ट न्यूक्लियर प्लांट, ठीक है, फर्स्ट न्यूक्लियर प्लांट कहाँ पे आया? तो वो आया हरियाणा में, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखना है कि फर्स्ट कौन सा स्टेट में आ रहा है, कि क्या नया डेवलपमेंट हो रहा है, तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who bagged the best FIFA men's player prize for 2022। मुझे बहुत कमेंट आए थे कि सर ये तो बहुत पुराना प्राइस है, बट नहीं, ये कल या कल या परसों ही अनाउंस हुआ है ये प्राइस और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए बेस्ट फीफा मेंस। तो ये किसने जीत लिया? ये जीता है किसने? लियोनेल मेसी ने। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इनने सेकंड टाइम जीता है, ठीक है, इनने सेकंड टाइम जीता है और फर्स्ट टाइम जब कब जीता था? ये जीता था 2016 में, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रख सकते हैं। और सेकंड पे रहे एम्बापे, जो कौन सी टीम से हैं? जो है फ्रांस से, ठीक है, ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। और मेसी का तो आपको पता है ये कौन सी टीम से हैं? अर्जेंटीना से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, who has been roped as the brand ambassador of PepsiCo India. PepsiCo India के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? वैसे तो बहुत कम क्वेश्चन आते हैं ब्रांड एम्बेसडर के, बट एक आधा फंस गया तो अपन को सारी चीज़ें पता होना चाहिए CURRENT AFFAIRS में। तो कौन बने? वो बने रणवीर सिंह। काफ़ी आपको ध्यान रखना है ये रणवीर सिंह का कि पेप्सिको इंडिया के ये बन चुके हैं ब्रांड एम्बेसडर। और अगर मैं बात करूँ रणबीर कपूर अब भी क्यों न्यूज़ में थे, इनने जीता है, जीता है Dada Saheb Phalke award for best actor, कौन सी मूवी के लिए? ब्रह्मास्त्र मूवी के लिए फॉर शिवा, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a new project sensor based smart agriculture for agriculture based activities, ये कौन से स्टेट और यूटी ने अप्रूव किया रिसेंटली? ये, अ, अराउंड 30 करोड़ रुपए का ये प्रोजेक्ट है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और ये आर्टिफिशियल आइसोलेशंस पे ये काम करेगा, है ना, तो ये पता होना चाहिए कौन से स्टेट ने किया, ये किया है जम्मू एंड कश्मीर ने, तो आप इसको सिर्फ ध्यान रख सकते हैं, बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, बट आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है theme park based on the life of Shivaji Maharaj, ठीक है, Shiv Srishti will be inaugurated in which city, ठीक है। अगर आप महाराष्ट्र पीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। और अभी रिसेंटली एशियन डायलॉग कहाँ पे हुई थी, वो हुई थी पुणे में, ठीक है। पुणे में एक चीज़ और आ, आई थी, आपको पता है कि डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन वो कहाँ पे आया था, वो आया था पुणे में, है ना। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और, और क्या बताऊँ मैं आपको इसमें, तो ये थीम पार्क कब इनॉग्रेट हुआ, ये हुआ कहाँ पे, ये हुआ पुणे में। और आप है ना ये जो मेट्रो स्टेशन है, डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन, आप प्लीज़ इससे कंफ्यूज मत होइएगा। जो अपना अंडरग्राउंड, अंडरग्राउंड मेट्रो आ रही वो कहाँ पे आ रही, वो आ रही कोलकाता में, ठीक है। अंडरग्राउंड मेट्रो आ रही कोलकाता में, बट डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन कहाँ पे आया था, वो आया था पुणे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो the tenth edition of Technotex 2023 will be in which city, ये कहाँ पे किया जाएगा, तो ये कहाँ पे किया जाएगा, ये किया जाएगा मुंबई में, ठीक है। ये मुंबई में किया जाएगा, एक इंटरनेशनल एग्जीबिशन है, तो इसलिए ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और अभी रिसेंटली आपको पता होगा कि एक आइकॉनिक रेलवे स्टेशन है जिसका नाम है चर्च गेट, ठीक है, चर्च गेट रेलवे स्टेशन, इसका नेम चेंज करके क्या कर दिया है, इसका नेम चेंज करके कर दिया है सी डी देशमुख, ठीक है। सी डी देशमुख ये फर्स्ट गवर्नर कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के थे, ये फर्स्ट गवर्नर थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है the seventh edition of Asia Economic Dialogue will be held in which city. जैसा कि मैंने अभी आपको रिसेंटली बताया कि ये होने वाला है पुणे में, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको ये ध्यान रखना है कि फर्स्ट ये सेवन्थ एडिशन है और ये एशिया इकोनॉमिक डायलॉग ये होने वाला है पुणे में। और अब भी मैंने आपको बताया कि जो डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन है वो आ रहा है कहाँ पे, वो आ रहा है पुणे में, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। और इस डायलॉग की अगर थीम आपसे पूछ लिया जाए तो ये है Asia and the emerging world order, ठीक है। Asia and the emerging world order इसकी थीम है, इसको भी आप ध्यान रख सकते हैं। बाकी बस आपको ये ध्यान रखना है कि ये कहाँ पे हुआ, ये हुआ पुणे इंटरनेशनल सेंटर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है the first Bodoland International Knowledge Festival recently begin in which state. जैसे कि आपको पता है एक बॉडो बॉडोलैंड ये एक ऑटोनॉमस रीजन है, ये कहाँ का ऑटोनॉमस रीजन है, ये है आसाम का, ठीक है। काफ़ी बार इनने एक न्यू स्टेट की भी डिमांड की है, तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। और ये फर्स्ट बोडोलैंड इंटरनेशनल फेस्टिवल है, तो ये कहाँ पे हुआ, ये हुआ कोकराझार डिस्ट्रिक्ट आसाम में, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए, वैसे तो मोस्टली स्टूडेंट्स को पता होगा बोडोलैंड कहाँ पे, तो ये है आसाम में, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है which player become the second in history to score the 700 career club goal. ठीक है, 700 गोल मार चुके हैं अपनी पूरे करियर में, तो ये कौन बने? ये बने लियोनेल मेसी। और जो जो अभी अपनी FIFA player of the year 2022 भी ये कौन बने? वो भी बने लियोनेल मेसी। और अगर मैं बात करूँ फर्स्ट प्लेयर कौन थे, ठीक है, फर्स्ट प्लेयर जिनने ये कमाल किया था वो थे C R seven, Cristiano Ronaldo. ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। और ये किसके खिलाफ मारा है इनने? तो इनने मारा है पेरिस सेंट जर्मेन, जो अभी मैशिल में हो रहा था, विन ओवर मैशिल, है ना। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड एनजीओ डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? ये सेलिब्रेट किया जाता है 27 फेब को। ये काई के लिए सेलिब्रेट किया जाता है? To recognise the contribution of non government organisation. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डे है, आपको ये भी ध्यान रखना है। और फर्स्ट ये कब सेलिब्रेट किया गया था? तो ये सेलिब्रेट किया गया था 2010 में। ठीक है, 2010 में ये फर्स्ट सेलिब्रेट किया गया था and become an annual event that highlights the work of NGO around the world. ठीक है, एनजीओ आप ध्यान रखेंगे कब सेलिब्रेट किया जाता है, 27 फेब को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा स्टेट बना है first in history to introduce mechanical elephant to perform temple rituals. ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूं फर्स्ट स्टेट बना है तो आपके दिमाग में एक ही स्टेट आ रहा होगा, वो बना है केरला। ठीक है, हर बार अगर कुछ फर्स्ट कर रहा है तो अब तो ये मैकेनिकल एलिफेंट भी आ गया है यहाँ पे फर्स्ट, तो आपको ध्यान रखना है ये केरला ने ही करा होगा। और अब भी रिसेंटली जो मेन होल्स को एक रोबोट्स लेके आए हैं जो मेन होल्स को साफ करेगा, वो भी किसने किया है, फर्स्ट इन द कंट्री बना है, वो भी बना है केरला। ठीक है, तो ये सब जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो केरला ने ही किया है। आपको डेफिनेटली एक क्वेश्चन CDS में तो मिलने वाला है या NDA में मिलने वाला है केरला से रिलेटेड। आपको कोई भी डिस्ट्रिक्ट जैसे कोलम पूछ सकते हैं, धर्मदम पूछ सकते हैं, वायनंद पूछ सकते हैं। ठीक है, मैं बता बता के थक चुका हूँ। अगर आप में हिम्मत है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि कौन सी चीज़ें फर्स्ट फर्स्ट केरला ने अभी तक की है। ठीक है, जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी रिसेंटली इनॉग्रेट करा शिवमोगा एयरपोर्ट। ठीक है, कौन से स्टेट में अभी ये रिसेंटली करा? तो ये करा कर्नाटका में, और अभी कर्नाटका की विजिट पे थे मोदी जी, है ना। तो ये कितने इसके करोड़ की लागत आई है? तो अराउंड 450 करोड़ रुपीस की ये लागत आई है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ और मैं बताऊं, जो इसकी जो एयरपोर्ट की मेन बिल्डिंग है, ठीक है, वो किस फॉर्म में बनी है? वो बनी है लोटस के फॉर्म में। ठीक है, एक लोटस से डिज़ाइन की गई है उसको मेन बिल्डिंग को। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रख सकते हैं कि कौन सा एयरपोर्ट जहाँ पे लोटस टाइप की बिल्डिंग बनी है, तो वो बना है शिवमोगा एयरपोर्ट कर्नाटका में। ठीक है, तो ये इजी क्वेश्चन है, बाकी आपको ध्यान रखना है Shivamogga airport Karnataka. Next question देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कर्नाटका से रिलेटेड। कर्नाटका बन चुका है इंडिया का फर्स्ट मैरीना, ठीक है। मैरीना एक्चुअली होता क्या है? मैरीना होता है जहाँ पे एक स्मॉल बोट्स और याट्स रखी जाती हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। और कौन सा स्टेट बना है वो अपने लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो बना है कर्नाटका। कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर ने अनाउंस किया है कि ये फर्स्ट मैरीना ऑफ इंडिया है जो कंस्ट्रक्टेड किया जा रहा है उडुपी डिस्ट्रिक्ट में। उडुपी डिस्ट्रिक्ट में कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। तो कौन से स्टेट हो गया भाई? कर्नाटका। आपको ये याद रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और फर्स्ट तो पहले केरला ही करता था, बट डेफिनेटली कर्नाटका भी इन चीज़ों में आगे है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने इनॉग्रेट करा फोर्टीन्थ नेशनल कल्चरल फेस्टिवल, कौन से स्टेट में किया? तो ये किया बीकानेर राजस्थान में। आपको ये ध्यान रखना है, आपसे शायद ये पूछा जा सकता है तो अपन ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। और इसमें और कुछ तो नहीं जानना है, ये for the first time in Rajasthan this festival which last for nine days is being organisation, ठीक है। ये फर्स्ट टाइम ये राजस्थान में हुआ है, तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। बाकी तो आपको कुछ याद नहीं रखना है इस क्वेश्चन से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कंपनी ने बोला है कि हम अपडेट करने वाले हैं अपना logo to mark the beginning of new era, ठीक है। ये इनका एरा अपन ने, अगर आप नाइन्टीज़ के हैं तो आपने डेफिनेटली इस टाइप के फ़ोन चलाए होंगे, बारह सौ, ठीक है, बारह सौ, ग्यारह सौ जो भी आते थे, ठीक है। फ़ोन काफ़ी अच्छे फ़ोन्स थे जिसमें आप स्नेक्स की गेम खे, खेला करते थे, है ना। तो ये कौन सी कंपनी ने बोला है कि हम अपना जो लोगो है अपना ये चेंज करने वाले हैं, तो वो बोला है नोकिया ने, ठीक है। नोकिया ने बोला, अगर मैं आपको एक बात बताऊं, नोकिया का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नोकिया का हेडक्वार्टर है फिनलैंड में, ठीक है। फिनलैंड 1865 में इसकी स्थापना हुई थी नोकिया कंपनी की, काफ़ी ज़्यादा पुरानी है। और नोकिया, एक बार केबीसी में इस टाइप का क्वेश्चन पूछा था कि नोकिया कौन किस पे नाम ये रखा हुआ है, या एक लैंड दे दिया था ऑप्शन, माउंटेन दे दिया था, रिवर दे दिया था, है ना, ऐसे कुछ टाइप के वो दे दिए थे ऑप्शंस। तो नोकिया एक क्या है? नोकिया एक रिवर है, ठीक है। नोकिया एक रिवर के नाम पे ये रखा गया है जिसका नाम है नोकियन विर्ता, ठीक है। नोकियन विर्ता ये एक रिवर है जो फिनलैंड की है, तो ये आपको पता होना चाहिए। और ये केबीसी में क्वेश्चन पूछा गया था बहुत टाइम पहले, बट मुझे एकदम से याद आया तो मैंने बता दिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the youth twenty India summit will be held in which state, ठीक है। आप ये सारी सबमिट याद कर करके थक जाओगे, तो इसलिए मैं बस आपको एक ही सबमिट आपको याद करने को बोलूँगा। आपको बस ये याद रखना है जो जी ट्वेंटी की शेरपा मीटिंग हुई थी वो हुई थी उदयपुर में, ठीक है। उदयपुर में हुई थी राजस्थान में। जो जी ट्वेंटी शेरपा कौन है, वो हैं कौन से, अपने अमिताभ कांत जी, ठीक है, अमिताभ कांत जी। तो यह बस आपको ये वाली मीटिंग आप याद रख लो, बाकी तो बहुत सारी मीटिंग्स हो रही हैं जी ट्वेंटी की, हर आप, आपके इस डिस्ट्रिक्ट में भी हो रही हैं, यहाँ पे इंदौर में भी हो रही है, है ना, अभी खजुराहो में चल रही थी कल्चरल मीटिंग, है ना, तो बहुत सारी जगह हो रही है। डब्ल्यू ट्वेंटी की मीटिंग हो रही है, बी ट्वेंटी की हो रही है, है ना, सी ट्वेंटी की हो रही है, कॉमर्स ट्वेंटी की, तो बहुत सारी मीटिंग से अपन को याद रखना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो सिर्फ आपको ये वाली मीटिंग याद रखो और यूथ ट्वेंटी भी आप याद रख सकते हैं, ये कहाँ पे हुई, ये हुई गुजरात में, ठीक है। बाकी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैंने सोचा बता देता हूँ, इसलिए ये इंपॉर्टेंट आपको बताना थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली अमित शाह जी ने एड्रेस किया कोल जनजाति महाकुंभ, ठीक है। कोल जनजाति अगर आपसे पूछ लें कि कोल ट्राइब कौन से स्टेट में बिलोंग करती है, तो ये बेसिकली ये बिलोंग करती है मध्य प्रदेश में, ठीक है। मध्य प्रदेश की ये एक ट्राइब है, आपको ये ध्यान रखना है। आपसे कई बार पूछा गया है मैच द कॉलम में, आपको चार ट्राइब्स दे दी जाएंगी और उससे पूछा जाएगा ये कौन से स्टेट में ये पाई जाती हैं ट्राइब्स, ठीक है। तो आपको मैच द कॉलम में करना पड़ता है। बट ये कोल ट्राइब अभी न्यूज़ में है, तो ये कहाँ पे ये होती है मेनली मध्य प्रदेश में, ठीक है। और ये कोल जनजाति महाकुंभ अभी रिसेंटली ऑर्गेनाइज किया गया सतना मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been awarded as 2023 Marconi prize, ठीक है। पहले तो मैं आपको बता देता हूँ मार्कोनी प्राइज काय से रिलेटेड होता है। मार्कोनी प्राइज रिलेटेड होता है जो कंप्यूटर साइंटिस्ट होते हैं, ये उनको दिया जाता है, ठीक है। कंप्यूटर साइंटिस्ट के लिए अवार्ड है। और एक अवार्ड और पूछा जाता है एग्जाम में, एबल प्राइज, ठीक है। एबल प्राइज किसके लिए दिया जाता है? ये दिया जाता है मैथमेटिक्स के लिए, ठीक है। बहुत कम लोगों को पता है कि एबल प्राइज, मार्कोनी प्राइज, आपको अगर आप मंथली CURRENT AFFAIRS करते हो तो डेफिनेटली आप इस टाइप के क्वेश्चंस मिस करते हो, देख लीजिएगा। आप किसी के भी देखते हो मुझे कोई टेंशन नहीं है, बट आप प्लीज़ CURRENT AFFAIRS को मिस मत कीजिए, काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और एक स्कोरिंग भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं CURRENT AFFAIRS, ठीक है। तो कौन को ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ये किया है हरि बालकृष्ण, ठीक है। हरि, हरि बालकृष्ण को ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है 2020 मार्कोनी प्राइज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, Daniil Medvedev won the Qatar finals, ठीक है। कतर फाइनल्स में इनने जीत लिया है और अगर मैं आपसे बात करूं डेब्यू किया गया था बाय डिफीटिंग एंडी मुरे, ठीक है। एंडी मुरे को भी आप जानते होंगे, आपने ये नाम सुना होगा। तो ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है आप सबको पता है, ये है टेनिस से रिलेटेड। और अगर मैं बात करूं तो इनकी वर्ल्ड रैंकिंग है नंबर सात, ठीक है। कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं डैनिल मेडवेडेव? तो ये बिलोंग करते हैं रशिया से, ठीक है। जैसा कि आपको पता है रिसेंटली अभी ऑस्ट्रेलिया ओपन हुआ था, ऑस्ट्रेलिया ओपन, ऑस्ट्रेलिया ओपन के जो चैंपियन थे वो आप सबको पता होगा नोवाक जोकोविच, ठीक है। नोवाक जोकोविच ये आपको पता होगा। अब आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में फीमेल ऑस्ट्रेलियन ओपन किसने जीता था, ठीक है। फीमेल ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेल और फीमेल का। तो फीमेल का आप मुझे कमेंट में बताएंगे, मैंने बहुत बार बताया है, ठीक है।
तो क्विज ऑफ द डे आपके लिए है, recently which of the following company has been globally renamed is as Versuni, ठीक है, वर्सुनी उनने अपना नाम रख दिया है, तो आपको बताना है कौन सी कंपनी है। Panasonic, Philips domestic appliances, Bosch, L G electronics. Please आप कमेंट में बताइएगा। और संजय उपरांती ने काफ़ी अच्छा कमेंट किया, इस टाइप के आप कमेंट की, किया कीजिए, इससे आपकी डेफिनेटली हैबिट होती है CURRENT AFFAIRS को रिकॉल करने में और आप भी डॉट्स को डॉट से कनेक्ट कर पाते हैं, ठीक है। सर आप थोड़ा ही दिन बचें प्लीज़, अगर आप इंपॉर्टेंट, डेफिनेटली मैं एक इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS की सीरीज़ लाने वाला हूँ जिसमें अपन ten, daily ten CURRENT AFFAIRS complete करेंगे तो अपने अराउंड 300 CURRENT AFFAIRS पूरे हो जाएँगे, ठीक है। तो बहुत अच्छी सीरीज़ होगी ये, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फेब, जितने भी CURRENT AFFAIRS हैं इंपॉर्टेंट सारे 5-6 महीने के अपन कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्विज देखते हैं आपके लिए। सो नेक्स्ट क्विज देखते हैं आपके लिए Neom recently seen in news, ठीक है। आप सबको पता है नियोम एक फ्यूचरिस्टिक मेगा सिटी है, कौन सी कंट्री के द्वारा बि-, ए, बनाई जा रही है, बिल्ड की जा रही है। तो इस टाइप के क्वेश्चन कई बार आपसे पूछ लिए जाते हैं और अपन कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँगे। Saudi Arabia, UAE, Qatar, Israel, ठीक है, Saudi Arabia, UAE, Qatar, Israel comment section में ज़रूर बताइएगा। और लक्ष्मण परमार ने कमेंट किया है, सर प्लीज़ मेक जनवरी ग्रंथ लाइक दिसंबर। देखिए जनवरी की भी ग्रंथ बन चुकी है और ये कब की अपलोड हो चुकी है, बच्चों ने पढ़ भी ली है। अगर अभी तक आपने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आपको एक नंबर डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप वहाँ से सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। That's only cost 399 rupees, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ फैब की, विद इन 2 डेज़ जो ग्रंथ मैगजीन है वो आ जाएगी, तो आप उसको भी देख सकते हैं, उसको भी अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। This video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।